नमश्कार दोस्तों टेकनिकल एक्सपर्स के इसने एपिसोड में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों स्मार्टफोन हम सब यूज करते हैं तो ऐसे में हमारा सबसे बड़ा प्रॉलम यह होता है कि स्मार्टफोन को हमें दो बार या तिन बार दिन में चार तो ऐसे में हम एक पावरबैंक करते हैं लेकिन आज मार्केट में जो यह बहुत सार अलग अलग तरिके के ब्रैंड देखने मिलते हैं और अलग अगर आपको आपको मोबाइल का जो बैटरी यह वह थीन हजर एमेज का और आपको दिन में कम से कम दो बार अडिशनल चार्ज करना होगा तो आप मिनिम्म पर्चेस कीजिए कोई 10,000 एमेज की बैटरी आपको मार्केट में 11 से लेके 3,000 एमेज 3,500 एमेज 5,000 एमेज 7,800 एमेज 10,000 एमेज 15,000 20,000 एमेज तक से जाधा भी मिल जाता है मार्केट के अंदर तो आप देखिए कि आपको कितना एमेज का बैटरी पर्चेस करना है और उसकी हिसाब से आप बड़ी आसाने से एक पावर पावर बैटरी डिलो हो गया आप समझे आपने पर्चेस किया एक 3,000 एमेज की मोबैल यूस कर रहे हो बैटरी का मोबैल का बैटरी कंजम्शन है और आप जो ले रहे हो एक 1500 एमेज का बैटरी तो आपको ज्यादातर बेनिफिट नहीं देगा तो आप देखिए कि आप कित 10,000 एमेज के बैटरी है वहाँ पर आपको फूरा-पूरा 10,000 एमेज का उटपुट नहीं मिलेगा वहाँ पर आपको थोड़ा सा कम मिलेगा डिपेंड करता है पावर बैंक के ब्रैंड के उपर यहाँ पर आपको मिनिमम जो 75% तक आउटपुट देखने मिलता है और पाउड परसेंट पूरा-टफूर आपको देखने मिलेगा जो पाउर बैंक में चार्ज होने के बाद नीकिए बाद पाब सार्वर यही प्रसेस होता है तो ुश में powerbank में जो port है वो कितना कितना जो Output कितना इमेच का output वाला है तो यहाँ पर जो सारे जो ए 5A का होते हैं 5 वोल्ट का होता है लेकिन यहाँ पर 2.2-1 एंपर तो ऐसे अलग-अलग different मिलता है और कुछ में सरी 15 2 पूर्म मिलता है और च पारण में 3-5 तक वे आपको देखने मिलता है तो आपको किपर चाहिए आपको अगर अकेले स्क्रिवाले हो या तो फिर आपको आपको तुसना चाहिए ला वाणां प докум Jen तो यहाँ दूसरी बात है कि आपको ट्रैकिंग वागरे में जाना हो तो आपको टार्च जो है बहुत ही काम आता है तिसरा जो है अब कुछ पावर बैंग में आपको देखने मिलता है एफम रेडियो उसके आप मूजिक प्लेयर यह तो फिर आपको मिलता है उसके अंदर एंदर utility मिलते हैं तो आप देखिए अगर आपको अगर इस सारी utility की सारी मिलता है तो आपको better होगा कि आपको power bank की जैसे भी उस कर सकते हैं एक music player के जैसे Bluetooth speaker के जैसे आप यूज़ कर सकते हो तो यह सारी utility जितना ज्यादा होगा आपको benefit देगा कि उतना अच्छा होगा आपको powerbank यूज़ करने में और उसके साथ में आपको देखना है कि pass through charger वाला आपको जो है pass through charging technology वाला आपको powerbank मिले आपको चार्ज करना पहला का चार्ज कर लेना होगा उसके बाद आपको चार्ज कर लेकिन यहाँ पर आप कभी ट्रैवल करते हो या तो फिर कहीं पर बहार हो तो मुझे उम्मीद है कि आपके पास एक ही कोई adapter होगा जिससे आप एक तो mobile को चार्ज करते हो और उसी से आपको आप चार्ज पाउरबेंगों लिए बैटा रहे हो जाते हैं अगर आपने ट्रैवलिंग के बाद आया है रात के ते जब घर में आप किया तो होटल में आपको पश्टे कर रहे हो कुछ कर रहे हो तो आइसमें अगर पास तुर्ध चार्जिं के तक पाउरबेंग एंग होगा तो आगर बात कुरूब कुछ पाउर बैंक के तुसके अंदर आपको जो है वह वह पास्थर चार्जिंग वाला नहीं देखने नहीं मिलता है तो आप यह अच्छा है कि आपको बेनिफिट देने वाली बात है कि आगर आप चेकर लिजए कि पास्थरो चार्जिंग हो रहा है यह नहीं हो रहा है और इसके साथ अगर आपके जैसे कि आप मोबाइल में भी वास्ट चारजिंग होता है बहुत सब्सक्राइब करता है उसके अब से जो आपको जल्दी चार्ज हो जाता है तो उससे आपको benefit मिल जखता है उसके बाद दूस्स सबसे important बात यह है powerbank purchase करते वक्त क्या आप कोई भी powerbank local market से जहाँ पर आपको सस्ता मिलता है वहां से ना purchase करें क्योंकि मैंने पर्चेस किया था मैंने सिर्फ देखने के लिए पर्चेस किया था तो वहां पर वह एक पावर बैंक था 10,000 एमेच का और उसके उसका जो है आउटपूट जो चार्जर मेंने मोबैल करनेट जैसे ही करता हो तो कुछ 10 मिनट में जो हो पूरा ड्राय हो जाता है और उसका कोश्टा करीब 150 रिपीस यानि कि मतलब 10,000 एमेच आगर 150 रिपीस में मिलने लगा तो शायद कोई आउनलाइन वागरे में कोई उसके बाद मुझे बैटरी पुरा रात लेता है चार्जिंग फुल होने में और आपके मोबल 10 मिन में लागए बैटरी ड्रय हो जाता है तो आप रेपूटर ब्रैंड का पर्चेस करें और रेपूटर ब्रैंड के पर्चेस करना हो मैं प्रिफेर करूँगा ज्यादा तर क जो है 15 आउटलेट्स में आपको स्रीफ फर्स्ट कॉपी या तो फिन नकली पाउर्बैंक दिखने मिलते ब्रैंड के नाम से सोनी सैंसेन लिवगार्ड शौमी ऐसा जो है बूद अच्छे ब्रैंड है यह सब पाउर्बैंड बूद अच्छा है लेकिन यह आपको मिलेगे जो अच्छा प्लैटफॉर्म है वहाँ से आप पर्चेस कीजिए वहाँ पर आपको बहुत सारे डिस्कॉर्म भी मिल जाते हैं स्नैप डिल फ्लिप कार्ड कई से पर्चेस कीजिए लेकिन आप आप ऑनलाइन पर्चेस करोगे तो आपको ज्यादा बेटर होगा और आप कोई भ पर्चेस करते होग और आप समझ वीडियो को पसंद आया होगा किन-किन बातों रखना है अगर इस वीडियो को पसंद आया होगा तो आप निच्छे कमेंट कीजिए अगली वीडियो में उसे कवर करने कुशिश करूँए और आपके मन में कोई बातों के बार मैं जानकरे जानने चाहती हो तो निच्छे कमेंट कीजिए उसके बारे में जल्दी एक वीडियो बनने के कुशिश करूँगा फिर मिलता हूँ एक नएपिसोड में